फ्रेंड्स, स्वागत है आपका GS EVERYDAY में। GS everyday milestone for everyone, जहाँ पर कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम से रिलेटेड सारे अपडेट्स हैं सो कि कवर अप किए जाते हैं दोस्तों। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ उससे पहले, वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, कि ये जो चैनल है आपके सारे एग्जामिनेशन को लेकर के है, चाहे वो BPSC की आप तैयारी करते हो या बिहार एसएससी सीजीएल की तैयारी करते हो या बिहार दरोगा का एग्जाम्स हो या एसएससी या सीएचएसएल या एनटीपीसी किसी के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, तो सारे एग्जाम्स को है दोस्तों यहाँ पर कवर अप किया जाता है। और अगर चाहते हैं आप हमारे वीडियोस से रिलेटेड हो या फिर जो करंट अफेयर्स का जो भी इशूज़ वगैरह है उनसे रिलेटेड सारे अपडेट्स को है सो आप दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल पे GS EVERYDAY का अपना टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पे आप ज्वाइन करके है सो सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों, जहाँ पर कि आपको दिन प्रतिदिन के ऐसे करंट इवेंट्स के जो न्यूज़ होते हैं सो आते हैं और जो भी अपडेट्स होता है वीडियो से रिलेटेड वो लेकर के आते हैं दोस्तों। तो हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और बने रहे हमारे चैनल पे। हम शुरुआत करते हैं वीडियोज़ का कि, और ये वीडियो है दोस्तों मुख्य तौर पे है सो BPSC को रिलेटेड से रिलेटेड है कि BPSC के जो भी वेरियस एग्जामिनेशन जो भी पोस्टपोन हो चुके हैं और जो होने हैं आगे उनसे रिलेटेड है। तो आइए दोस्तों हम लोग वीडियो की शुरुआत करते हैं। अब बढ़ते हैं मुख्य जो न्यूज़ है उसके ऊपर। देखिए दोस्तों, जुलाई के अंत तक होगा BPSC की पैंसठवीं की मुख्य परीक्षा। ये बहुत बड़ी न्यूज़ है और आइए हम क्या है न्यूज़ हम इसको आपको बता देते हैं शुरू से लेकर के। देखिए दोस्तों, पैंसठवीं BPSC की चौंसठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का रिजल्ट है सो पंद्रह जुलाई तक निकलेगा। ये बहुत बड़ी न्यूज़ है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो कि पंद्रह सौ के आसपास में वैकेंसीज थी, उस पर है सो एग्ज़ाम्स लिया गया था चौंसठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का और उसका रिजल्ट है सो अवेटेड है। बहुत सारे स्टूडेंट्स इंटरव्यू के को लेकर के है इसकी वेट कर रहे हैं दोस्तों। तो BPSC ने ये रिज़ल्ट देने के लिए घोषणा कर दी है कि पंद्रह जुलाई तक इसका रिज़ल्ट आएगा दोस्तों। और BPSC के परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने रविवार को बताया कि चौंसठवीं की मुख्य परीक्षा की कॉपियों का मूल्यांकन तेज़ी से हो रहा है और पंद्रह जुलाई तक इसे पूरा कर प्रकाशित कर दिए जाने की पूरी उम्मीद है। तो इसलिए दोस्तों जो भी स्टूडेंट्स लोग हैं सो चौंसठवीं की तैयारी कर रहे थे और जिनका है सो रिज़ल्ट अवेटेड था, तो वो लोग है सो तैयार हो जाएं और थोड़ा सा इंटरव्यू को लेकर के फोकस हो जाएं, चूँकि इसलिए कि आपका जो ही है सो रिज़ल्ट प्रकाशित किया जाएगा पैंसठ चौंसठवीं का, उसके जस्ट है सो बीस दिन, पंद्रह से बीस दिन के अंदर में आपका इंटरव्यू लेना स्टार्ट कर दिया जाएगा दोस्तों। सो समय नहीं मिलेगा, इसलिए आप लोग है सो एकदम से प्रिपेयर्ड हो जाए दोस्तों। तो फिर आगे न्यूज़ है क्या कि वहीं पैंसठवीं की मुख्य परीक्षा जुलाई के अंत तक होगी। ठीक है, पैंसठवीं की मुख्य परीक्षा जुलाई के अंत तक होगी। ये परीक्षा नियंत्रक ने बताया है कि आयोग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। यदि सरकार सेंटर उपलब्ध करा दे, चूँकि अभी तो कोविड नाइन्टीन का प्रकोप चल रहा है, तो जुलाई के अंत तक परीक्षा ले ली जाएगी। ठीक है, इसलिए है सो पैंसठवीं का भी जो जिन अभ्यर्थियों का है सो रिज़ल्ट आया है तो वो भी है सो अपने प्रिपरेशन में भिड़े रहें, क्योंकि यहाँ बताया जा रहा है कि जुलाई के अंत तक, अगर जुलाई के अंत तक नहीं भी ली जाती है तो आपका ये एग्जामिनेशन है सो अगस्त में तो एकदम श्योर ही हो जाएगा। लेकिन जब है सो आयोग ही कह रही है कि जुलाई के अंत तक ले ली जाएगी, इसलिए आप लोग एकदम प्रिपेयर्ड है जुलाई तक, मिड जुलाई तक है सो आप प्रिपेयर्ड हो जाए पूरी तरीके से। और दोस्तों आगे एक न्यूज़ है, मैं बताना चाहूँगा कि छियासठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा की जो अधियाचना अभी तक उपलब्ध नहीं कराई जा चुकी है, ये अमरेंद्र कुमार ने बताया है इसके बारे में। और कहने का मतलब ये है कि इस उपलब्ध इसलिए नहीं कराया गया है चूँकि है सो अभी तक कैबिनेट से कुछ बातें हैं तो प्रोसेसिंग है सो अप्रूवल नहीं हो पाई है। चूँकि इस दफ़ा है सो मैं छियासठवीं में बातें चल रही हैं कि सिलेबस चेंज होगा, चूँकि इसमें है सो यूपीएससी पैटर्न पर लाने की पूरी कोशिश की जा रही है। अगर कैबिनेट अप्रूव कर देती है तो इसका पैटर्न थोड़ा सा चेंज होगा, वो जो कि यूपीएससी पैटर्न पे चला जाएगा और यूपीएससी अभ्यर्थियों को भी बहुत बड़ा एज मिलेगा इसमें। लेकिन आ, मुझे नहीं लगता है कि प्री में ज़्यादा प्री में ऐसा कोई ज़्यादा बहुत बड़ी चेंजिंग नहीं होने वाली होने जाने कोई है, तो प्री के पीछे सेम ही रहेगी और थोड़ी मोड़ी चेंजिंग होगी तो सबके लिए सबको अफेक्ट करेगा, सिर्फ आप ही को नहीं। हाँ, मेंस में ये हो सकता है कि यूपीएससी पैटर्न पर जिस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो लिए जाएँ, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों आप लोग प्रिपेयर रहें और आप लोग को पैंसठवीं का जो मुख्य परीक्षा है उसके बारे में आपको जानकारी ही है सिलेबस की, ठीक है। तो तैयारी में लगे रहें और चौंसठवीं, पैंसठवीं, छियासठवीं के जो भी स्टूडेंट्स हैं वो सारे लोग, ठीक है। तो यही एक बहुत बड़ी अपडेट्स देनी थी दोस्तों। हाँ, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल पर आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।